राम राम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको लखनऊ विकास प्राधिकरण यानी lda से रिलेटेड अपडेट देंगे। दोस्तों, राजधानी में रहने वाले लोगों के लिए एक खबर है। दोस्तों, लखनऊ विकास प्राधिकरण की अभी शुक्रवार को जो है एक बोर्ड की बैठक हुई थी, जिसमें एक प्रस्ताव को मंजूरी मिली है, जो कि प्रस्ताव पास हुआ है। दोस्तों, अब लखनऊ विकास प्राधिकरण यानी lda का जो है दायरा पहले के अपेक्षा बढ़ गया है। कहने का मतलब है कि लखनऊ विकास प्राधिकरण ने केवल कैंट के एरिया और लीडा की एरिया को छोड़कर जो है पूरे लखनऊ के आठ ब्लॉकों को जो है अपनी सीमा में शामिल कर लिया है और इस प्रस्ताव को मंजूरी भी मिल गई है। दोस्तों, इसमें सरोजनी नगर, काकोरी, मलिहाबाद, मोहनलालगंज, माल और आपका बक्सी का तालाब और गोसाईगंज और ये ये ब्लॉकों को शामिल किया गया है। और बाकी चिन्हट जो है पहले से ही lda की सीमा में शामिल है, तो lda के दायरे में अब ये सारे ब्लॉक जो है शामिल हो गए। अब इनके गांव का विकास भी lda के देखेगा और वहाँ पे कोई भी विकास का काम जो है अब lda करेगा आने वाले समय में। तो जिला पंचायत का अब कोई दखल इसमें नहीं होगा। आने वाले समय में जिला पंचायत से अब नक्शे भी नहीं पास होंगे। आपको अगर नक्शा पास करवाना है तो आपको lda के पास जाना होगा। जो जिला पंचायत के अधिकारी के अनुसार जो है अभी ये जो lda के बोर्ड में जो ये प्रस्ताव पे मंजूरी मिली है, अब ये प्रस्ताव जो है शासन के पास जाएगा और शासन से मंजूरी मिलने के बाद जो है इसकी अधिसूचना जारी होगी और इसी के बाद जो है ये काम आगे के प्रोसीजर होगा। तो कहने का मतलब है कि अभी जो है ये इस काम में थोड़ा सा देरी हो सकती है। तो बिल्डर जो है पहले की तरह जो जिला पंचायत से जो अनुमति लेकर जो अनियोजित और अविकसित जो कॉलोनियाँ बना रहे थे, अब उससे उस समस्या से भी छुटकारा मिल जाएगा, क्योंकि lda के दायरे में आने के बाद lda की की देख रेख में अब ये काम आसानी से नहीं हो पाएगा। बिल्डर जो मनमानी करते थे वो काम नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर मेरी पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऑल का ऑप्शन प्रेस कर दीजिए। नमस्कार।